आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एकदम ईजी लेकिन खाने में जबरत टेस्टी और फेमस ऐसी सोलापूर की शेंगदाना चटनी आपने नाम तो सुनाई होगा और ये रेसिपी में आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एकदम ईजी तरीके से और साथ हम इसे म बनाया जाता है लेकिन मैं एकदम इजी मैथड से आप लोग के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ मिक्सिके जार में परफेक्ट सोलापूर में जैसे मिलते है ना शेंगदाना चटनी वैसे हम घर पर बनाएंगे चुटे चुटे टिप्स के साथ हम इसे बनाएंगे ताकि परफेक्ट जैसे बाहर या फिर सोलापूर में जैसे मिलते है शेंगदाना चटनी वैसे ही हम घर पर एकदम बढ़िया तरीके से बनाएंगे ये हलकी सी गीली और एकदम स्पाइसी मज़ेदार होती है और खास बात आप इसे बना कर एक से देड़ महिने स्टोर करकर भी र पहले गास के उपर रखे कड़ाई इसमें डाल दूंगी मैं एक कप पीनट यानि शेंगदाना आपके गर में जो आवेलेबल हो वो शेंगदाना आप इस्तमाल कर सकते हैं अब हम इसे लो टू मेडियाम फ्लेम पर बढ़िया से बूहन लेंगे इसका जो स्वाध हैने चट इसलिए लो टू मेडियाम फ्लेम पर इस तरीके से स्टर करते हुए इसका हलका सा कलर चेंज हो जाएगा मतलब यह परफेक्ली रोस्ट है या फिर आप इसका एक पीनट देखकर ऐसे चिलका निकाल कर देखेंगे और यह इसलिए रिमूव हो जाएगा इसका मतलब यह संदाएगा तो ट्राय जरूर कीजिए तो इसे में इस बरतन में निकाल रही हूँ और इसे हलका थंडा कर लेंगे एकदम थंडा नहीं करना है बस हलका सा हम इसे हातों से चू सके इतना हमें इसे थंडा करना है और इतना थंडा होने के बाद हातों की हिल्प से इस तरीके स थोड़ा सा छिलका निकाल देंगे और थोड़े का रहने देंगे उससे भी इसका टेस्ट जो है वो बढ़े आएगा यह आपकी चोईस होगी अगर आप पूरा छिलका रिमूव करना चाहते तो आप वैसे कीजे वरना आप आदा छिलका रहने भी दे सकते हैं तो यहाँ पर म मैंने ली है यह रेड चिली पाउडर यानि लाल मिर्ची पाउडर यह मैंने तीन बड़े चमश ली है और स्वात के अकॉर्डिंग नमक आप तीखा कितना खाते हैं उस हिसाब से आप इसमें टीखा डाल सकते हैं अगर आपको कम तीखा पसंदे तो यहाँ पर आप कश्मि ठीली पाउडर डाल दिया है अब हम इसे मिकसी में चला लेंगे मैं मिकसी में चलाते हैं से हमने लगातार नहीं चला ना है तिर से दो चतनी में इसी से बड़ी अस्वाद आईगा यह है लसन इसे गावरान लसन कहा जाता है ये इस तरीके का थोड़ा सा हलका इसक Deps का जो चिलका होता है वो पिंक होता है इसलिए ये जो गावरान लसन है इसका चिलका हमें रिमू़ नहीं करना है इसे इस चत्मी में एकदम बढ़िया टेस्ट आता है तो यहाँ पर लसन की quantity जादा लेनी है तो यहाँ पर मैंने दो जो लसन होते है उसको उपर का बस उपर का जो चिलका होता है वो रिमूव किया और जो ऐसे ऐसे पंखुडी है वो सभी वैसे ही बिना चिले इसके अंदर डाल दी है तो यह आप कम जादा कर सकत है बट यह जादा होगा तो इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़ी आएगा अब हम ढगा कर सेम उसी तरीके से पर रुक रुक कर इसे चला लेंगे तो आप देख सकते है मैंने इसे रुक रुक कर बीच में इस तरीके से चम्मत से चला कर पर यह चटनी रेडी कर ली है यह हलकिसी गीली है और इसकी खुश्बू इतनी बढ़िया है मेरा पूरा किचन महेक रहा है तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राइ कीजे इसका टेस्ट इतना जबरदस होता है कि आप एक बार खाने के बाद इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे एकदम बढ़िया और हलकि इसका टेस्ट इसका टेस्ट इसका टेस्ट इसका टेस्ट गरपर बनकर रेडी हो जाएगी आप इसे किसी यहर टाइट कंटेनर में रखकर एक से देड़ महिना आराम से इंजय कर सकते हैं और इसकी एक खास बात बताओ आप अगर कोई सुखी सबजी बना रहे हो तो बस दो चमच उश में यह चटनी डाल दीजिए उससे आपकी सबजी भी बहट टेस्टी बनेगी तो आप भी इस मज़ेदार जटपट बनने वाल तक यू फर वाचिग मैं वीडियो